Hello and welcome to the management classes. आज इस वीडियो में हम लोग Adding-Up Theorem, इस Adding-Up Theorem को हम लोग product exhaustion theorem भी कहते हैं। ये theorem क्या कहती है कि जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, हम लोग जनरली एग्जाम्पल के अंदर लेबर और कैपिटल को लेके चलते हैं, मगर ये कहती है कि जितने भी हैं लेबर कैपिटल ले रहे हैं हम, लैंड भी है, एंटरप्रेन्योर भी है, जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, अगर उनको उनके मार्जिनल प्रोडक्ट के हिसाब से पे किया जाए, यानी वो जितना प्रोड्यूस कर रहे हैं, मार्जिनली जितना उन्होंने प्रोड्यूस किया उतना अगर उनको दे दिया जाए तो आपका टोटल प्रोडक्ट खत्म हो जाएगा, एग्जॉस्ट हो जाएगा। इसीलिए इसको एग्जॉशन theorem भी कहा जाता है। ये theorem, जब ये बात आई तो फिर इसके ऊपर एक सीरियस डिबेट शुरू हो गई, एक सारे इकोनॉमिक्स में एक डिबेट शुरू हो गई कि क्या ये अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट के हिसाब से सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को पे कर दें तो क्या एग्जैक्टली टोटल प्रोडक्ट एग्जॉस्ट कर जाएगा। यानी एग्जाम्पल ले लीजिए साहब, हमारे पास जो टोटल प्रोडक्ट है वो 50 है और हम कह रहे हैं कि उसके अंदर लेबर लगी है और कैपिटल लगा हुआ है, तो यानी हम ये मान के चलें कि ये 30 20 होगा, 25 25 होगा, कुछ भी होगा, लेकिन उसका कॉम्बिनेशन इतना आएगा। जो हमारा टोटल है जब इसमें डिवाइड किया जाएगा लेबर में और कैपिटल में तो वो एग्जॉस्ट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इसीलिए इसको Adding-Up Problem कहा गया। और product exhaustion, क्योंकि यहां पर हमारा प्रोडक्ट एग्जॉस्ट हो जाता है जब हम उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इन्हीं की आ, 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 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के अंदर। अब जो बहस छिड़ी है वो ये छिड़ी है कि ये तो एक अकाउंटिंग आइडेंटिटी हो गई ना, एक अकाउंटिंग आइडेंटिटी बन के आई, तो क्या ये सही है? अकाउंट, अकाउंटिंग आइडेंटिटी क्या है कि you value of product equal होना चाहिए। कौन कौन से हमारे पास फैक्टर है? Labour, capital, cost of labour, cost of labour plus cost of capital, ये आइडेंटिटी बनकर आ गई। अब इस पर बहस चल रही है सारे इकोनॉमिस्ट के अंदर कि क्या ये ठीक है, तो चलिए इस पे बात करते हैं। अब अगर आप इसकी आइडेंटिटी बनाएं तो क्या होगी? वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट क्या है? आप किसी भी की प्रोडक्ट की जब आप वैल्यू निकालेंगे तो उस क्वांटिटी को प्राइस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी प्राइस मल्टीप्लाइड बाय क्वांटिटी, ये आपका टोटल वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट निकल आई। अब इसमें कौन कौन सा है? वैल्यू ऑफ लेबर, यानी आप वेज को लेबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए प्लस रेट ऑफ इंटरेस्ट को कैपिटल से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपकी आइडेंटिटी निकल कर आई जिससे कि आप टोटल प्रोडक्ट को पा सकते हैं। अब एक चीज है, अब जब आप इसको करने के, अब क्या करना होगा आगे, इसको हमें एक वो बनाना होगा, आइडेंटिटी बनानी होगी यूनिटी के लिए, यानी adding to the unity, shares adding to the unity. Unity बनाने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए यहां वन तो होता ही है, तो हम यहां वन छोड़ दें इक्वल टू, और पी क्यू को हम इधर ले आए, W L upon P Q plus R K upon P Q. ये आपकी Adding-Up Theorem और प्रॉब्लम बन जाती है, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे भी बना लीजिए कि वन इक्वल टू या शेयर ऑफ लेबर और शेयर ऑफ कैपिटल, यानी one equal to share of labour plus share of capital, ठीक है। ये आपकी एक theorem बन गई जो यूनिटी में आ रही है। यहां पर आप मानिए कि ये, ये कह रही है वन का क्या मतलब है, यूनिटी हम क्यों लेके आए, क्योंकि वो ये बात बताना चाह रहे हैं हम कि कैपिटल को अगर उसकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी के हिसाब से पे किया जाए और लेबर को उसकी मार्जिनल प्रोडक्टिविटी के लिए, अ, के हिसाब से पे किया जाए तो उन दोनों को प्लस करने से वन आएगा। यानी फैक्टर पेमेंट जो है वो अगर अपनी ही मार्जिनल प्रोडक्टिविटी जितना प्रोड्यूस कर रहे हैं उसे दिया है तो जो हमारा टोटल प्रोडक्ट है, वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट है हमारी, वो एग्जॉस्ट हो जाएगी, ठीक है। अब सवाल यह है कि क्या marginal productivity theory factor price को डिटरमिन करती है, और वो भी जो उसकी बेसिक आइडेंटिटी को, बेसिक आइडेंटिटी की रिक्वायरमेंट को पूरा करती है। बेसिक आइडेंटिटी क्या है, हम तो मान के चल रहे हैं ना कि हमारा जो प्रोडक्ट है वही हमारी इनकम है। कैसे? हर फैक्टर को हमने दो लिए हुए हैं, लेबर को उसकी वेज मिल गई, कैपिटल को उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल गया, तो दोनों को उनकी इनकम मिल गई। यही हमारा टोटल प्रोडक्शन था, यही टोटल प्रोडक्शन है, वैल्यू ऑफ प्रोडक्शन भी हमारी यही है। यानी हम बा-, बार बार एक ही बात को कह रहे हैं, कभी इस, अ, वर्ड्स में कभी इस वर्ड्स में। तो क्या ये डिटरमिन करती है? देखिए उसका बहुत सिंपल, सेम फिर बाद में रिपीट कर रहा हूं, सेम आंसर इसका ये है कि जितना भी एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन ने फिजिकल प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया है, यानी फिजिकल आउटपुट एग्जॉस्ट कर जाएगा by paying each factor its marginal physical product. Her factor को उसके फिजिकल मार्जिनल प्रोडक्ट के बराबर पे कर दीजिए। यानी सिंपल बात है, जिस फैक्टर ने जितना प्रोड्यूस किया है उसको उतना दे दो, तो आपका पूरा का पूरा जो आउटपुट है वो एग्जॉस्ट कर जाएगा। अब सवाल एक ये पैदा होता है कि हम इस क्वांटिटी को वैल्यू निकाल लेंगे पहले, तो वैल्यू निकालने के लिए हमारी क्वांटिटी की क्या आएगी, पहले तो हम फिजिकल प्रोडक्ट देखें कितना है।
और फिर हम उस फिजिकल प्रोडक्ट की वैल्यू को देखेंगे। तो फिजिकल प्रोडक्ट हम कैसे निकालेंगे? टोटल क्वांटिटी हमारी क्या है? टोटल क्वांटिटी हो गई हमारी marginal physical product of labour, और हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे लेबर से, ठीक है। इसी तरह से plus marginal physical product of capital और मल्टीप्लाइड बाय कैपिटल, ये आपका बनकर आ जाएगा। यही तो आपकी टोटल आउटपुट निकल के आया है। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे आप? वैल्यू निकालने के लिए इसी को हम, अगर हम इसको को, आ, इक्वेशन मान लें, मैंने इक्वेशन शुरू से डालता नहीं चल रहा हूं, उस पर भी डाल, कोई भी इक्वेशन मानिए, तो इस इक्वेशन को हम P से यानी प्राइस से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब क्या होगा? Q equal to marginal physical product of labour multiplied by P and multiplied by L plus marginal physical product of capital multiplied by P multiplied by K। ठीक है, अब हमने इनकी सारी चीजों को मल्टीप्लाई कर दिया। ये जो क्वांटिटी निकल के आई है, क्योंकि अब हमने इसको प्राइस से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वैल्यू निकल कर आ गई, यानी वैल्यू ऑफ आ, जी, जी फिजिकल प्रोडक्ट है, quantity of value of physical product, Q या पी क्यू कर लीजिए इसको, क्या निकल कर आया? Value of marginal product of labour and value of marginal product of capital. ठीक है, यानी ये थ्योरी अगेन, ये जो इक्वेशन है अगेन ये यही बात कर रही है कि हर फैक्टर को अगर आप उसके marginal value of marginal product के हिसाब से पे करिए तो पूरी की पूरी वैल्यू टोटल प्रोडक्ट एग्जॉस्ट कर जाएगा। यानी अब हम कह सकते हैं कि जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी है, it leads to the correct adding up of the factor shares. ये वाकई अगर हम फैक्टर शेयर्स को ऐड कर दें तो टोटल आउटपुट निकलता है। तो ये करेक्ट Adding-Up Theorem या प्रॉब्लम है। ठीक है, यहां आइडिया दिया है मैंने इस theorem को ओनली, और मुझे उम्मीद है समझ में आया होगा। कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.